नमस्ते, मेरा नाम सुमन सौरभ मोहंती है। मैंने 2017 के UPSC एग्ज़ाम में नौवीं रैंक हासिल की थी। आज हम लोग Detailed Application form के बारे में चर्चा करेंगे। ये एक बहुत महत्वपूर्ण फॉर्म है। आपका ये प्रीलिम्स के बाद आपको UPSC ये देता है कि आप फॉर्म भरें और इसका काफ़ी सारा चीज़ रहता है जिसमें कि आपको थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी। हम एक एक करके हर फॉर्म के हर हिस्से के ऊपर चर्चा करेंगे। आशा करता हूँ कि आप लोगों को इससे लाभ मिलेगा। तो आपका Detailed Application form जो होता है, पहले आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको पहले अपना रोल नंबर जो कि ऑटो फिल आता है, जो फिल्डअप ही होकर रहता है, फिर आपका जो नाम होता है वो भी फिल्डअप होकर रहता है, डेट ऑफ बर्थ आपका जन्म तारीख वो भी फिल्डअप होकर रहता है, फिर आपका जेंडर जो कि आपका लिंग पुरुष है कि स्त्री है ये भी आपका फिल्डअप होकर रहता है। फिर आपको एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, मतलब आपके पास किस तरह चिट्ठी पत्र में UPSC कम्युनिकेट करना चाहे, ये आपका फिलअप करना पड़ता है। इसमें एक ही चीज़ ध्यान रखिए कि छः महीने से एक साल आप इस एड्रेस में रहें। अगर आप बहुत ही टेम्पररी एड्रेस में रह रहे हैं, जैसे कि सोचिए आप कोचिंग के लिए कहीं पर प्रिपेयर कर रहे हैं, तो बेहतर है कि आप दोनों एड्रेस अपने घर के एड्रेस लो जहाँ पर आपके माता-पिता रहते हों, क्योंकि UPSC काफ़ी सारे हैंड कम्युनिकेशन इस एड्रेस पर भेजेगा। तो छः महीने से एक साल तक अवधि में अगर आपके इस एड्रेस पर रहने वाले हो तो इस एड्रेस को ही रखिएगा। सेकंड आपका आता है permanent postal address. Permanent postal address वही आपका है कि आपके मम्मी पापा जहाँ पर रह रहे हो। अगर आप जहाँ पर सोचिए आपने हॉस्टल लेकर रखा हुआ है वहाँ का एड्रेस मत दीजिए, क्योंकि चिट्ठी विट्ठी अगर UPSC भेजता है तो आपको गुम होने के चांसेस है, गुम हो जाए तो आपको ज़्यादा तकलीफ होगी। जहाँ पर आपके माता पिता रहते हैं वहीं पर अगर आप ये एड्रेस दो तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। फिर आ गया आपका कम्युनिटी। कम्युनिटी में आपका बेसिकली आपको अगर आप इस बार UPSC ने notification निकाला है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, अगर आप उसमें अंतर्भुक्त होते हैं जो कि आपका रूल और गाइडलाइंस हैं जिसमें अंतर्भुक्त होते हैं, और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो भी लिस्ट UPSC ने अपने notification में लाया हुआ है, जिसमें तहसीलदार हो सकते हैं, कलेक्टर हो सकते हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हो सकते हैं, आप एक सर्टिफिकेट ले आइए। इसमें एक ही चीज़ है कि फर्स्ट अगस्त 2019 से पहले ये सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। सर्टिफिकेट नंबर, सर्टिफिकेट कब इशू हुआ, कौन इशूइंग अथॉरिटी कौन है, कलेक्टर है, तहसीलदार है, एसडीएम है, एडिशनल कलेक्टर है, designation of issuing authority, full address उनका चाहिए, ये आपको पता ही होगा। तो ये सब आप अगर फिलअप कर देते हैं तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन सर्टिफिकेट अगर आप एलिजिबल हो तो आप इसमें फिलअप कीजिए। फिर आप आते हैं अनुसूचित जाति उपजाति के लिए।
आपका अगर जो भी ट्राइब है ये फिल और ड्रॉप डाउन मेनू रहेगा, आप उसमें फिलअप कर सकते हो आपका कौन सा ट्राइब है। सेंट्रल लिस्ट में आपका अगर शेड्यूल कास्ट, आपका जो भी कास्ट होगा वो भी आप ड्रॉप डाउन मेनू में देखकर रेफर कर सकते हो। फिर अगर आप एज रिलैक्सेशन क्लेम कर रहे हो, बिकॉज आप यूपीएससी नोटिफिकेशन देख सकते हैं, यूपीएससी विभिन्न प्रणाली, विभिन्न कैटेगरी लोगों को एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड करता है। अगर आप एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड कर रहे हो, आप उसका अवेल कर रहे हो, तो आप इसको यस करके आप चूज़ कर सकते हो, अगर नहीं कर रहे हो तो नहीं। फिर आपका मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हैं कि नहीं, ये आपको फिलअप करना है, सिंपल है। रेसिडेंस स्टेटस, आप इंडियन सिटीज़न हो तो ये तो ऑटोफिल होकर ही रहता है। सिटीजनशिप स्टेटस, आप ऑब्वियसली अगर आप बाहर के कुछ यूपीएससी कुछ क्षेत्रों के नागरिकों को सिटीजनशिप स्टेटस में अलाउ करता है एग्ज़ाम लिखने के लिए, तो अगर वो है तो आप उसको ये लिस्ट से कर सकते हैं। इंडिया में बॉर्न हो, येस और नो, अगर आप भारत में ही पैदा हुए हैं तो आप इसको कर सकते हैं फिलअप अपने अनुसार। फिर आप आ जाते हैं प्लेस ऑफ बर्थ, आपका जो जहाँ पर जन्म स्थान हो आपका उसको फिलअप कीजिए। स्टेट, आपको स्टेट अपना भरना होगा जिस राज्य से आप हो, डिस्ट्रिक्ट कौन से जिला से हो, पिन कोड जिला का पिन कोड जो आपका जो भी जहाँ पर आपने जन्म ग्रहण किया हुआ है, मदर टंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप अपना मदर टंग इसके ऊपर आप बोल सकते हो कि आपका कौन सा मदर टंग है, उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस आप इंटरव्यू में भी एक्सपेक्ट कर सकते हो, तो ये एक ध्यान रखने वाली चीज़ है। फिर आता है कि अगर आप फिजिकली हैंडीकैप, शारीरिक रूप से अगर आप असमर्थ हैं, तो अगर आपने इसको पहले कभी फिल किया हुआ होगा यूपीएससी के परीक्षा में, तो आपको येस और नो डिक्लेरेशन करना होगा। अगर डिक्लेरेशन किया है, अगर आपने फिलअप किया है, तो आपको एग्जामिनेशन, कौन से एग्जामिनेशन में आपने शारीरिक असमर्थता के वजह से फिलअप किया है, सिलेक्शन हुआ है कि नहीं, ईयर ऑफ द एग्जामिनेशन कौन से साल में वो हुआ था, आपका जो रोल नंबर रहता है, ये आप फिलअप कर सकते हैं। फिर आता है अगर आप वही शारीरिक असमर्थता या शारीरिक विकलांग के वजह से आपने किया है तो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपको अपना अपलोड करना होगा। फिर अगर आपको मेडिकल बोर्ड ने कभी अनफिट डिक्लेयर किया होगा या फिर फिजिकल फिट ने डिक्लेयर नहीं किया होगा तो येस और नो करना होगा, डिटेल्स देना होगा। सपोज आप एक जगह पर गए हैं जहां पर आपको मेडिकल बोर्ड ने अनफिट डिक्लेयर किया हुआ है, तो ये इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास है तो इसको बाकायदा भरें, क्योंकि आज के डेट में इंफॉर्मेशन बहुत रैपिडली ट्रेवल करता है। अगर आपके यहाँ पर कहीं चूक हो जाए तो बाद में आपको ये तकलीफ देती है। तो जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास है उसको अपने मतलब बेस्ट ऑफ योर नॉलेज, आपका जितना ज्ञान है उसके अनुसार आप इसको फिलअप कीजिए।
फिर आता है आपका फ़ोटो आईडी कार्ड, ये आपका ऑटो पॉपुलेटेड हो जाता है। फिर candidates with benchmark disability, ministry of social empowerment and disabilities ने एक uh, किया है बेंचमार्क डिसेबिलिटी का लिस्ट, उसमें चेक कर लीजिए, अगर आपका बेंचमार्क डिसेबिलिटी है तो इसको येस और नो कर सकते हैं। फिर आता है अगर आप अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम से हैं और अगर आप हैं इन स्टेट से तो इंडियन लैंग्वेज पेपर के लिए आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। ये देखकर भरिए, अगर आप हैं तो येस कीजिएगा, अगर नहीं है तो नो कर दीजिएगा। अगर नो है तो आपको लैंग्वेज फॉर पेपर ए करना पड़ेगा, जो हिंदी या फिर आपका वही लिस्ट सूची में है कि आप कौन से कौन से लैंग्वेजेस में दे सकते हैं। फिर आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट आ जाता है, ये तो आपका ऑटो पॉपुलेटेड ही है क्योंकि आपने इसको पहले से ही भरा हुआ है। Choice of centre for examination, ये आपका पहले ही आपने चूज़ किया होगा। Language medium for examination for paper one to five, language medium for examination for paper six to seven, यहाँ पर ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये पहले से ही भरा हुआ है, आपने जो लैंग्वेज स्पेसिफाई किया होगा ये वही रहेगा। हाँ, ये बात नेक्स्ट जो आपको आता है drop down menu, language medium for interview test, यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आपने इंग्लिश में भी भरा होगा अपना मेंस का आंसर, आप चाहे तो उसको हिंदी मीडियम में इंटरव्यू दे सकते हैं। इसीलिए ये केयरफुली देखिएगा, अगर आपके पास ये ऑप्शन है, आप चेंज करना चाहते हैं तो इसको आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं पेरेंटल इन्फॉर्मेशन के ऊपर। पेरेंटल इन्फॉर्मेशन मतलब आपके पिता माता के ऊपर जानकारी। पहला है नेम ऑफ फादर, ये ऑटो पॉपुलेटेड रहता है, पहले से ही आपका ऑटो फील्ड रहता है। अगर वो जीवित हैं तो जीवित, या फिर अगर उनकी मृत्यु हो चुकी है आप उनका ये विवरण कर सकते हैं। माताजी का नाम, और वही अगर वो जीवित हैं तो जीवित, अगर उनका देहांत हो गया तो ये भी आप इसमें ऑप्शन दे सकते हैं। पेरेंट्स के नेशनैलिटी, आपके पेरेंट्स का कौन सा राष्ट्र था, भारत है तो भारत, अगर दूसरा कोई है तो वो भी आप फिलअप कर लीजिए इसमें। फादर्स प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस, ये मैंने पहले भी बोला हुआ है, परमानेंट एड्रेस के साथ ही इसको रखिए। पेरेंट्स जहाँ पर रहते हैं बेटर है, क्योंकि वो वहाँ पर एक साल या फिर छः महीना अगर रहते भी हैं तो ये बहुत उनके लिए एडवांटेज है, आपके लिए भी। आप वही एड्रेस दीजिए, स्पेशली अगर आप दिल्ली या फिर और कहीं पर कोचिंग ले रहे हो जो कि आपका परमानेंट एड्रेस नहीं है। फिर आप आ सकते हैं कि आपके माताजी का प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस, माता पिता का पोस्टल एड्रेस लगभग एक ही रहता है ज़्यादातर केसों में, तो आप इसको और एक बार एंट्री करने की ज़रूरत नहीं है। पिताजी का प्रोफेशन, माताजी का प्रोफेशन, खेती कर रहे हो तो खेती लिखिए, अगर गवर्नमेंट सर्विस में है तो वो लिखिए, प्राइवेट सर्विस में लिखे हैं तो वो लिखिए, क्योंकि कभी पिछले सालों में देखा गया है इसके ऊपर भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फिर अगर आपके पिताजी सर्विस में हैं तो रिटायरमेंट का पोस्ट क्या है उनका, और रिटायर हो चुके हैं तो लास्ट रिटायरमेंट के टाइम पर उनका क्या पोस्ट था उसको लिखना पड़ेगा। माताजी अगर सर्विस में है वही प्रणाली है, अगर वो उनका लास्ट रिटायरमेंट के टाइम पर कौन सा पोस्ट था उसको लिखना पड़ेगा। Annual income of your father, अगर कितना है, अगर नहीं है, पिताजी का देहांत हो चुका है तो, या फिर अगर कुछ भी इनकम नहीं है, खेती कर रहे हो तो उनको ज़ीरो डाल दीजिएगा। सेम आपके माताजी के लिए भी यही इन्फॉर्मेशन लागू होती है। फिर हम आते हैं state to which your father originally belongs, ये स्टेट आप चूज़ कर लीजिएगा। डिस्ट्रिक्ट जिला कौन सा है। फिर आता है state to which your mother belongs, माताजी का स्टेट कौन सा है, माताजी का जिला कौन सा है। ये आपका स्पेसिफिकली इकोनॉमिक वीकर सेक्शंस के लिए है, ये गाइडलाइन है। अगर आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन नहीं है तो येस या फिर नो मार सकते हैं, जो कि आपके गाइडलाइंस के अनुसार आपको चेक करके भरना होगा। फिर हम आते हैं और एक महत्वपूर्ण जगह पर, जहां पर आपको अपने एकेडमिक क्वालिफिकेशन, आपने कहां पर पढ़ाई की है, शिक्षागत आपके जो भी इंफॉर्मेशन है उसको फिल करना होता है। इसमें बेसिकली आपको अपने टेंथ के मार्क्स, दसवीं के परीक्षा के मार्क्स, बारहवीं के परीक्षा के मार्क्स और आपने किस सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन किया है, ग्रेजुएशन सब्जेक्ट के मार्क्स को आपको एंटर करना है। यहाँ पर एक ही कन्फ्यूजन रहता है बच्चों का, अगर आपका मार्क्स डेसिमल में आया हो तो up to two decimal points, for example अगर आपका मार्क्स आया है 84.66 तो आप 84.66 लिख सकते हैं, उससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। और ये ध्यान में रखिए कि आपका ईयर ऑफ पासिंग वगैरह ये डेट्स आपके गलत नहीं होने चाहिए, जो सर्टिफिकेट में है उसी को ही लिखिए, क्योंकि सर्टिफिकेट बाद में हमको अपलोड करना पड़ता है। फिर आप आ जाइए, नेक्स्ट है आपका एम्प्लॉयमेंट। अगर आपने कहीं पर नौकरी की है तो उसका विवरण है, अगर हाँ तो उसका विवरण आपको करना होगा, अगर ना तो उसका भी विवरण करना होगा। अगर आपने एम्प्लॉयमेंट की है उस क्षेत्र में, आपके सोचिए आपका सात साल का नौकरी है, कौन से साल में क्या-क्या आपका नौकरी का स्तर था। फॉर एग्जांपल अगर आपने ज्वाइन किया है एज असिस्टेंट मैनेजर, एक ही ऑर्गेनाइजेशन में आपने सात साल काम किया है एक ही संस्था में, अगर आपने असिस्टेंट मैनेजर ज्वाइन किया हुआ है, फिर मैनेजर प्रमोट हुए हैं, सीनियर मैनेजर प्रमोट हुए हैं, हर का अलग-अलग विवरणी लिखिए या फिर अलग-अलग डिस्क्रिप्शन दीजिए। बहुत बार हम क्या मिस्टेक करते हैं, सात साल को हम एक ही साथ जोड़कर लिख देते हैं कि यहाँ पर हमने असिस्टेंट मैनेजर का काम किया था। नहीं, अगर प्रमोशन मिला है तो उसको बाकायदा हमको इसमें भरना होगा। ये एक ही केयरफुल रखिए। अगर आप प्राइमरी टीचर थे, फिर आपका प्रमोशन हुआ है तो उसको भी लिखिए। हर साल हर स्तर में क्या-क्या पदोन्नति हुई है या फिर आपका प्रमोशन हुआ है तो उसके ऊपर आपको इसमें विवरण देना होगा। फिर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है कि आपने कितनी बार सिविल सर्विसेज प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन दी है। अगर इसका एक सिंपल सा कैलकुलेशन है, अगर आपने फॉर्म भरा है, एडमिट कार्ड आया है और आप जाकर एक ही एग्जाम, दो पेपर होते हैं, जीएस होता है और सीसैट होता है, जीएस या फिर सीसैट किसी एक में भी आप बैठे हो और एग्जाम लिखा हो, then this will be counted as one attempt. अगर वरना आपका ये अटेम्प्ट काउंट ही नहीं होगा। तो इस पैरामीटर से आप सोच लीजिए कि आपने कितने बार अटेम्प्ट दिए हैं। रोल नंबर याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ ईयर भरना है, कौन से कौन से ईयर में आपने अटेम्प्ट दी है। रोल नंबर अगर आपको पता नहीं है तो उसमें शून्य लिखकर आप इसको छोड़ सकते हैं। फिर अगर आपको प्रीवियसली कभी किसी सिविल सर्विसेज एग्जाम के जो भी पोस्ट लिखे हैं, किसी में भी आपको उत्तीर्ण हुआ हो और आपने उसमें मिला हो पोस्टिंग, तो उसको आपको उसमें भरना है।
फिर हर बार आपको सेव करना पड़ेगा, वरना आपका फॉर्म सेव नहीं होगा, इसमें ध्यान रखिए। फिर क्वेश्चन आता है whether you have applied for UPSC examination recruitment. Basically इसका मतलब होता है यूपीएससी एक ही यूपीएससी एग्जाम नहीं करता सिविल सर्विसेज के लिए, काफ़ी दूसरे एग्जाम्स भी करता है, जैसे सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स हो गया। अगर वो सब एग्जामिनेशन में भी आपने क्लियर किया हुआ होगा तो उसका इन्फॉर्मेशन दीजिए, लेकिन देख के दीजिए क्योंकि उसके ऊपर आपको इंटरव्यू में भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फिर हम और एक महत्वपूर्ण सेक्शन पर आते हैं जो कि आपका लास्ट है, जिसमें आपको बेसिकली आपने जो जो रिलैक्सेशन मांगे हैं या फिर आपने कुछ डॉक्यूमेंट दिया है उसका प्रूफ आपको अपलोड करना है। यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं माउस के लिए बॉक्स बने हुए हैं। सो, इसमें तीन बहुत ही महत्वपूर्ण सर्टिफिकेट्स हैं। पहला है proof of date of birth जो कि आपका मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट है, फिर है आपका ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट, और एक है photo ID proof. Photo ID proof का लिस्ट दिया गया है। इसमें मैं सिर्फ एक अनुरोध करूंगा कि जो फोटो आईडी प्रूफ आप यहां पर अपलोड करेंगे उसी फोटो आईडी प्रूफ को आप लेकर एग्जामिनेशन हॉल में भी जाइएगा, इससे आपको सहूलियत होगी। उसके बाद अगर आप कोई अनुसूचित जाति उपजाति से बिलोंग करते हैं उसका सर्टिफिकेट, अगर आप कोई भी रीजन से बिलोंग करते हैं तो उसका सर्टिफिकेट, और अगर आपका कोई डिसेबिलिटी हो, अगर आप शारीरिक रूप से कहीं पर असमर्थ हैं तो उसका जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसका सर्टिफिकेट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। और ये चेकलिस्ट कीजिए, साइड में टिक कर दीजिए, अपलोड हो गया तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, बहुत ध्यान से आप जो जो सर्टिफिकेट आप एंट्री कर रहे हैं तो उसको आप अपने पास रखकर ये फॉर्म को भरिएगा, तो फिर अगर कोई भी डेटा मिसमैच ना होने के चांसेस मिनिमम ही हो जाए। तो आप जो भी सर्टिफिकेट, सपोज आप मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट का भर रहे हैं डेटा, ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट का भर रहे हैं डेटा, अपने मन से ना कीजिए, सर्टिफिकेट को अपने हाथ में लीजिए, फिर डेटा भरिए, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। धन्यवाद।
Subscribe to our channel and click on the bell icon to get latest updates on upcoming videos.